नमस्कार, inkhabar में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ सत्येंद्र शर्मा। भारत में इन दिनों हर किसी के जुबान पर सिर्फ एक ही नाम है, वो है मोहम्मद शमी। team india के स्टार गेंदबाज मोहम्मद शमी Cricket पिच पर अपनी गेंदों से आग उगलते हैं। वह विपक्षी बल्लेबाज को कोई मौका नहीं देते हैं और उनके लिए काल साबित होते हैं। लेकिन वह Cricket के इतर अपने व्यक्तिगत जीवन में बहुत इमोशनल और विनम्र इंसान है। Cricket विश्व कप समाप्त होने के बाद शमी रिलैक्स मोड में है। वह इन दिनों Nanital में छुट्टियां बिता रहे हैं। उन्होंने अपने इंस्टाग्राम अकाउंट पर एक वीडियो शेयर किया है, जिसमें वह एक दुर्घटनाग्रस्त कार में फंसे व्यक्ति की मदद करते नजर आ रहे हैं। मोहम्मद शमी ने वीडियो के साथ कैप्शन में लिखा है, यह बहुत भाग्यशाली है, भगवान ने इन्हें दूसरा जीवन दिया है। इनकी कार Nanital में पहाड़ी रास्ते से नीचे खाई की ओर जा गिरी। यह मेरी गाड़ी के ठीक आगे चल रहे थे, हमने इन्हें सुरक्षित गाड़ी से बाहर निकाल लिया। वीडियो में भारतीय तेज गेंदबाज और उनके साथी दुर्घटनाग्रस्त कार के पास खड़े नजर आ रहे हैं। मोहम्मद शमी भारत के वनडे विश्व कप अभियान में जलवा बिखेरने वाले खिलाड़ियों में एक प्रमुख नाम थे। दुर्भाग्यवश फाइनल में team india को ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ दिल तोड़ने वाली हार का सामना करना पड़ा। अनुभवी तेज गेंदबाज शमी ने विश्व कप के सात मैचों में दस दशमलव सात एक की औसत से चौबीस विकेट झटके। वह लीग चरण के शुरुआती चार मैचों में ऑस्ट्रेलिया, अफगानिस्तान, पाकिस्तान और बांग्लादेश के खिलाफ भारत की प्लेइंग इलेवन का हिस्सा नहीं थे। ऑलराउंडर हार्दिक पांड्या के चोटिल होने के बाद इस 33 वर्षीय तेज गेंदबाज को खेलने का मौका मिला। उन्होंने अपने सात मुकाबले में तीन बार पाँच या उससे ज़्यादा विकेट हासिल किए। इसमें सेमीफाइनल में न्यूजीलैंड के खिलाफ सात विकेट का हाल ही शामिल है, जो विश्व कप में किसी भारतीय खिलाड़ी का अब तक का सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन है। वह वनडे विश्व कप में भारत के लिए सर्वाधिक विकेट लेने वाले गेंदबाज भी हैं। भारतीय टीम फिलहाल ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ टी ट्वेंटी सीरीज खेलने में व्यस्त है। इस टी ट्वेंटी सीरीज में team india की कप्तानी सूर्य कुमार यादव कर रहे हैं। इस सीरीज के लिए शमी समेत सीनियर खिलाड़ियों को आराम दिया गया है। भारत ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ इस सीरीज में फिलहाल एक जीरो से आगे है और आज दूसरा मुकाबला खेलने उतरेगी। देश दुनिया से जुड़ी तमाम खबरों की जानकारी के लिए आप बने रहे हमारे साथ और देखते रहें inkhabar. धन्यवाद।